इस वीडियो में हम सीखेंगे counting यानि गिंती English में साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि हम इन numbers को English में लिखते कैसे हैं यानि इनकी spellings क्या हैं इस वीडियो में हम सिफ दो ही number पढ़ेंगे 3 and 4 यानि 3 और 4 चले हम शुरू करते हैं अपनी स्क्रीन की तरफ देखें ये है number 3 3 यानि तीन 3 यानि तीन ये है number 3 यानि तीन और ये है 3 की spelling T-H-R-E-E-3 या डबल ये 3 चले हैं एक बार फिर से पढ़ते हैं ये है number 3 यानि तीन और 3 की spelling क्या है T-H-R-E-E-3 यानि तीन और ये है number 4 4 यानि चार ये है number 4 यानि चार और 4 की spelling है F-O-U-R-E-4 4 यानि चार और 4 की spelling है F-O-U-R-E-4 यानि चार चले अब हम इनको लिखने का तरीका सीखते हैं सबसे पहले अपनी स्क्रीन की तरफ देखें थोड़ा सा पिछला दोहरा लेते हैं ये कौन सा number है 3 यानि तीन और 3 की spelling क्या है T-H-R-E-E-3 चले अब हम लिखना सीखते हैं 3 लिखने के लिए आपने पहले एक गोल सा बनाना है जिस तरह आदर दाइरह और फिर एक और आदर दाइरह और ये हो जाएगा 3 और 3 की spelling क्या है T-H-R-E-E-4 और डबल-E-3 चले एक बार फिर से लिखते हैं 3 लिखने का तरीका क्या है एक आदर दाइरह और दूसरा आदर दाइरह और 3 की spelling क्या है पहले ट, फिर एच, फिर आर, और फिर डबल-E-3 बिल्कुल ठीक, चलें एक बार फिर से लिखते हैं पहले आदर दाइरह और फिर एक और आदर दाइरह पैंसल उठाए बगएर और 3 की spelling क्या है T-H-R-E-E-3 ये कौन से नमबर है 3 यानि 3 और 3 की spelling क्या है T-H-R-E-E-E-E-2-E हैं तो डबल-E कहेंगे 3 3 अब हम 4 लिखनास दीखेंगे अपनी स्क्रीन की तरफ देखें पहले थोड़ा सा पिछला दोहरा लेते हैं ये क्या है 4 यानि 4 और 4 की spelling क्या है F-O-U-R 4 चले अब हम 4 को लिखने का तरीका सीखते हैं 4 लिखने के लिए पहले हम एक सीधी लकीर लगाएंगे फिर एक तिर्ची लकीर उपर की तरफ और फिर नीचे ले आएंगे जो दर्मियान वाली ये जो लाइन है इसको काटेगी और ये हो जाएगा 4 और अब हम 4 की स्पैलिंग लिखते हैं पहले है एफ ओ यू आर 4 चले हम फिर से एक दफा लिखते हैं 4 को लिखने का तरीका क्या है पहले एक सीधी लाइन फिर एक तिर्ची लाइन और फिर उपर से नीचे तक एक सीधी लाइन जो दर्म्यान वाली लाइन को कट कर रही हो और 4 की स्पैलिंग लिखते हैं एफ ओ यू आर 4 चले एक बार फिर से लिखते हैं एक लकीर, तिर्ची लकीर और फिर एक सीधी लकीर और 4 की स्पैलिंग एफ ओ यू आर 4 यानी 4 ये है 4 और 4 की स्पैलिंग है एफ ओ यू आर 4 आप भी मेरे साथ पढ़िए एफ ओ यू आर 4 अब हम एक छोटी सी मश करेंगे यानी एक एकसरसाइस करेंगे अपने सामने स्क्रीन पर आपको कुछ मचलियां और कुछ सेब नजर आ रहे हैं हमने इन्हें काउंट करना है और फिर बताना है कि ये कितने हैं और सामने दी हुई लाइन पर हमने वो नंबर लिखना है और साथ में उसकी स्पैलिंग लिखनी है चले हम काउंट करते हैं यानी तीन मचलियां या त्री फिशिज 1, 2, 3 यानि हम सामने दी हुई लाइन पर क्या लिखेंगे? 3 और 3 की spelling चले हम लिखते हैं 3 को लिखने का तरीका क्या है? पहले एक आधा दाइरह और फिर एक और आधा दाइरह और ये बन जाएगा 3 और 3 की spelling क्या है? आप भी मेरे साथ पढ़िए ती एच आर डबल ए त्री यानि तीन चले अब हम नीचे दिये हुए सेब को जो है गिनते हैं और फिर ये बताएंगे कि ये कितने सेब हैं एक दो तीन चार यानि चार सामने दी हुई लाइन पर हम क्या लिखेंगे? four और four की spelling चले हम लिखते हैं four लिखने का क्या तरीका है पहले एक सीधी लकीर फिर एक तिर्ची लकीर और फिर एक सीधी लकीर नीचे की तरफ और ये हो जाएगा four और four की spelling क्या है आप भी मेरे साथ पढ़िए एफ ओ यू आर four फिर से पढ़ते हैं four एफ ओ यू आर four बिलकुल ठीक इस वीडियो में हमने क्या सीखा गिंती इंग्लिश में और कौन से दो नंबर्स three and four यानि तीन और चार और साथ में तीन और चार को लिखने का तरीका अब आप इस वीडियो को दुबारा देखें और साथ में तीन और चार को या त्री और फोर को लिखने की भी कोशिश करें इस तरह आप बहुत जल्ड counting इंग्लिश में सीख जाएंगी